नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। शुरुआत आज की सियासत की बड़ी खबर से। बिहार में जातीय जनगणना के आंकड़े जारी कर दिए गए हैं और बिहार में ओबीसी की कुल संख्या इस जातीय जनगणना में तिरसठ फीसदी से ज्यादा बताई गई है। बिहार में एससी की कुल आबादी करीब बीस फीसदी है, वहीं बिहार में एसटी की कुल आबादी करीब एक दशमलव छह नौ फीसदी है। बिहार में सामान्य वर्ग की आबादी पंद्रह दशमलव पांच तीन फीसदी है। तो आज की सियासत की यह बड़ी खबर, बिहार सरकार ने आज जातीय जनगणना के आंकड़े जारी कर दिए हैं और ये जो आंकड़े सामने आए हैं, इस आंकड़े के बाद कई सवाल अपने आप में अब उठने लगे हैं कि क्या बिहार की सियासत में कोई बड़ा बदलाव यहां पे देखने को मिलेगा, क्योंकि सरकार लगातार कह ही रही थी कि जातीय जनगणना के आंकड़े वो जल्द ही जारी करने जा रहे हैं और जो आंकड़े सामने आए हैं टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि किस किस जाति के संख्या लोगों की जनसंख्या कितनी है। ये तमाम चीजें अब क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव भी नजदीक हैं, तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, इन सबका असर इन चुनावों पर क्या पड़ेगा, बिहार की सियासत पर क्या पड़ेगा, इसमें हम चर्चा करेंगे, विश्लेषण करेंगे।
जातीय जनगणना बिहार की जनता में, गरीबों में भ्रम फैलाने के सिवा कुछ नहीं है। इन्हें तो रिपोर्ट कार्ड देने चाहिए थी कि 33 साल, 18 साल नीतीश बाबू और 15 साल लालू यादव, ये दोनों ने मिलके राज किया और गरीबों को क्या उद्धार किया, कितने लोगों को नौकरी दी, कितने लोगों की हालत सुधरी, ये रिपोर्ट कार्ड होनी चाहिए थी। अब ये रिपोर्ट कार्ड जातीय जनगणना का देकर के लोगों में भ्रम के सिवा और कुछ नहीं।
ये caste census पूरे देश में होना चाहिए। इस देश के पिछड़े दलित अल्पसंख्यक समुदाय के लोग लंबे समय से मांग कर रहे हैं कि भाई हमारी संख्या कितनी है ये तो बताओ। भारतीय जनता पार्टी पिछड़े और वंचित समाज के लोगों से घृणा करती है, इसलिए वो नहीं लागू कर रहे हैं इसको।
गांधी जयंती के मौके पर बिहार सरकार ने जातीय जनगणना की रिपोर्ट को सार्वजनिक कर दिया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए केसी त्यागी, जेडीयू के वरिष्ठ नेता, पूर्व सांसद मौजूद हैं। सर, जातीय जनगणना की रिपोर्ट आ गई है, तकरीबन 63% हैं वो पिछड़ा, अति पिछड़ा, ओबीसी हैं, पंद्रह फीसदी के आसपास सामान्य वर्ग के लोग हैं।
आज गांधी जयंती है।
और गांधीवादी नीतीश कुमार के द्वारा गांधी जी को दी गई सबसे श्रेष्ठ श्रद्धांजलि है। गांधी जी चाहते थे कि आज़ादी पहुँची है कि नहीं पहुँची है सबके द्वारे, इसका परीक्षा अगर लेनी हो तो पंक्ति में आखिर में खड़े हुए आदमी का चेहरा देखो। आज नीतीश कुमार ने उस आखिरी आदमी का चेहरा पहचाना है जिनकी बिहार की आबादी में तिरसठ परसेंट की हिस्सेदारी है और जिन पर योजनाओं के पूरे लाभ जिन तक नहीं पहुंच पाए हैं। इसी मांग को लेकर के देश के वो सबसे पहले नेता थे जिन्होंने बिहार कैबिनेट से, ऑल पार्टी मीटिंग से प्रस्ताव पास कराया। सभी दलों को लेकर के वो प्रधानमंत्री से मिले, लेकिन कोई संतोषजनक उत्तर प्रदेश उत्तर न मिलने की वजह से उन्होंने अपने प्रदेश में जनगणना कराई और आंकड़े निसंदेह चौंकाने वाले हैं। देश को ये जानने का अधिकार है, वंचित समाज के लोगों को जानने का अधिकार है कि आज़ादी के अमृत वर्ष में भी क्यों वो पिछड़े रह गए, नौकरियों में, सामाजिक सम्मान में और तन मन धन तीनों जिनके पास नहीं है उसके एम्पावरमेंट के लिए कितने काम किए गए। लिहाजा अब नीतीश कुमार जी, वीपी सिंह और कर्पूरी ठाकुर के बाद इन पिछड़े वर्गों के, इन वंचित समूहों के सबसे बड़े सरदार और नेता के रूप में उभरे हैं। हम चाहते हैं वो समूचे देश में घूम करके राज्यों की सरकार पर दबाव डालें और इंडिया गठबंधन की जो अगली बैठक हो उसमें जातिगत जनगणना अगले चुनाव का मुद्दा बने, नंबर एक। नंबर दो, महिलाओं के आरक्षण का हमने समर्थन किया है, लेकिन अब इस दो बटे तीन आबादी के हक को कोई दल इनकार नहीं कर सकता। लिहाजा महिलाओं के आरक्षण में कोटा विद इन कोटा होना चाहिए, ये भी मांग हम करते हैं। तीसरा, अति पिछड़ों के समावेश के लिए रोहिणी कमीशन की जो रिकमेंडेशंस हैं वो भी लागू की जानी चाहिए।
लेकिन कैमरामैन नितिन के साथ ऋषिकेश कुमार, News 24 Delhi.
तो जातीय जनगणना जारी होने के बाद देश की सियासत में, बिहार की सियासत में क्या बदलाव आएगा, इसी पे हम चर्चा करेंगे, विश्लेषण करेंगे। हमारे साथ एक बड़ा पैनल हमारे साथ बना हुआ है, साथ में मेरे सहयोगी भी हमारे साथ बने हुए हैं।